गौतम चरिया का मतलब है, यहाँ गोचरो जो सब्द है बहुत इंपोर्टेंट है, ज़रसल जितने भी सब्द आते हैं पुराने समय में जिनमें सुरू में गोव आता है, गय ओकी मातरा गोव, गोव नहीं आता है, दो मातरा वाला पाली के अंदर नहीं है, औरत वाला जो द समधित है धमपद गाठा कथा नंबर 92 या नाइटी टू ये जैतवन बिहार की सावित्धी की कता है खाना खाने के लिए समय गवाना उनको अच्छा नहीं लगता मगर निया में विनेका के पिंड़ चारिका के लिए धम चारिका के लिए जाना पड़ेगा यानि के धम सिखाने के लिए लोगों को जाना पड़ेगा और जहां धम सिखाएंगे तब उसके बदले में खाना लाना पड़ेगा तो वो धम चारिका करने के लिए पिंड़ चारिका करने के लिए वहां से निकले जैतवन राम से जैतवन बिहार से और उन्होंने चार पांच घर जैसा भी नियम था वहां उन्होंने पिंड लिया आहर लिया फिर उन्होंने देखा कि आहर थोड़ा कम है तो दुबारा वो चारीका के लिए गए गाओं में और कुछ बिड और लेके आए जितना वो खाना लेके आए वो खाना उनके लिए तीन चार दिन के लिए परयाप्त था उन्होंने खाना वहां खाया बिहार में आके और जो एक्ष्टा खाना था फाल्तू खाना था ज़्यादा खाना था उसको सुखा दिया चावलो को चावल ज़्यादा मिलते थे और सुखा के रख लिए और विपस्ना साधना करने के लिए ध्यान में बैठ गए ध्यान में बैठने के बाद में एक दिन बैठे रहे भिक्को उने देखा कि ये पिटचारी का के लिए धंबचारी का के लिए नहीं जा रहे है और विने का नियम का पालम नहीं कर रहे हैं क्योंकि परिग्या नहीं करना है परिग्या का मतलब है संग्रे नहीं करना है इखटा नहीं करना है, संचे नहीं करना है उसी दिन लाना है उसी दिन खाना है ये बात कानाफुसी होते होते भगवान बुद्ध के पास पहुँची कि जो वेलठी सीस हैं भिकु थेर हैं वो ऐसे ऐसा कर रहे हैं तब भगवान बुद्ध ने ये गाथा कही गाथा नंबर 92 ये संग सच्ची नयो नत्ती ये परियात भोजना सुयतो अनिमित्तो चैह विमुखो ये संग गोचरो आकासे वे सेकुंतानं गती तेसंग दुरन्या तेसंग सच्ची नयो नत्ती जो की संचे करते हैं सच्ची नयो का मतलब है संचे करते हैं नत्ती यानि कि जो ऐसे करमों का संचे नहीं करते जिन करमों से साधना में परिशानी आती है जिन करमों से पापकर्म बढ़ता है जो करम दुखदाई होते हैं या आसव होते हैं ये परियात भोजना ये माने जो और परियात का मतलब है पूरी तरह से ग्यात भोजना यानि जो भोजन की मात्रा को पूरी तरह से जानते हैं सुन्योतो अनिमितो चै सुन्योतो का मतलब है सुनने यानि एकांत में जो एकांत में रहते हैं एकांत में विशन करते हैं एकांत में साधना करते हैं तब करते हैं अनिमित्तो चे अनिमित्तो का मतलब है बिना कारण के यानि के कोई कारण नहीं है ऐसा कि जो एकांत में ना जाए चे और विमोखो येसंग गोचरो विमोखो का मतलब है निबान पत के लिए मोखोने के लिए विमोख थोने के लिए विमोख थोने के लिए क्या करते हैं ये संग जोकी गोचरो गोचरो का मतलब है गोटम चरिया गोटम चरिया का मतलब है यहां गोचरो जो सब्द है बहुत इंपोर्टेंट है दरसल जितने भी शब्द आते हैं पुराने समय में जिनमें सुरू में गोव आता है गय ओकी मात्रा गौ गौ नहीं आता दो मात्रा वाला पाली के अंदर नहीं है औरत वाला जो दो मात्रा है वो पाली में नहीं है तो एक मात्रा वाला गौ है गौतम से बना हुआ है तो गौ जो है और गौ के साथ जो भी सर्द पीछे लगता है वो गौतम से सम्धित है गौतम धूली का मतलब है कि गौतम बुद्ध जब चरिया करते हैं तो जो धूर उलाते हैं यानि जो उनके सावक संगें जब धूर उलाते हैं चलते हैं बहुत सांथ चलते हैं फिर भी धूर उड़ जाती है पैर जब भलका सा लगता है तो ऐसे ही गौतम चरिया का मतलब है कि गौत दिन में जो काड़ किये जाते हैं दिन चरिया वैसे चरिया चार प्रकार की है उठना, बैठना, सोना और चलना जो मनुष से यानि नर है या नारी है जो चात रहका या जो पसू है चात रहका जो काम करता है उसको चरिया बोलते हैं तो गौतम की जो चरिया है उस चरिया से य जो निबान प्राप्त करते हैं बिना वजह जो बिना कारण के नहीं रहते हैं और एकांत में जाके बैठते हैं आकासे वे सकुनतानंग आकासे वे सकुनतानंग का मतलब है आकास में जैसे सकुनतानंग का मतलब है सकुन भी गोते हैं इसको सकुनतानंग सकुन्वी और सकुन्तान सकुन्तान माने बर्ड यानि पक्षी यानि पक्षी जो घूमते हैं चडिया जो घूमते हैं आकास में घूमते हैं गती तेसंग दुरन्या दुरन्या का मतलब है ग्यात अया से बना हुआ है और दुर का मतलब है कठिन तेसंग माने उनकी यानि उनक गती है उनकी यह जानना अज्ञात है कि वो कहां उड़ रहे हैं कहां जा रहे हैं विसके आकास में पंच्य है जाते हैं जबकि कोई कारण ऐसा नहीं होता कि वो एकांत को छोड़े हैं यहनि एकांत में रह जएते हैं और भगवान बुद्ध के बताय हुए रास्ते पर दिमुक होने के लिए निबान होने के लिए वो चलते हैं ऐसा बताया तो यहां जो विने का नियम तूटने की बात भिको ने भगवान से कही थी भगवान ने उसको विने के नियम का तूटना नहीं माला कारण क्या है कि विन्य के नियम भगवान बुद्ध ने बाद में बनाए है सबसे पहले भगवान बुद्ध को धम के दसन हुए यानि धम सीखा उन्होंने प्रगती में कैसे काम करता है सरीर और मन कैसे काम करता है फिर उन्होंने लोगों को सिखाना सुर किया जब उन्होंने सिखाना सुरू किया, अब सिखाने में जो दिट्टा ताई, उसके नीयम जो बने उनको विने के नीयम बोलते हैं। एक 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 परिशानी आती गए, और एक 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 नीयम बनता रहा, पूरे जीवन नीयम बनते रहे, आखिर में उन्होंने भगवान बुद्ध न ये भी कहा अनंद को कि कुछ नियम अगर छोड़ना चाहे विक्व संग तो छोड़ सकता है और इसका मतलब ये भी है कि कुछ नियम जो आगे समय में आएंगे जोड़ना चाहे तो जोड़ भी सकता है कुछ भिक्तों ने उसको नियम को छोड़ा भी जो नियम ऐसे थे जो समय बेकार हो गए उसी तरह से भगवान बुद्ध ने जो क्योंकि में जो अब्जेक्ट है वो है विपस्रा साधना करके और मुक्त होने का है और अगर मुक्त होने का मार्क बिल्कुर ठीक है और विने की हिसाब से वो बिल्कुर ठीक है और अब्जेक्ट बिल्कुर ठीक है तो इसका मतलब वो नियम ठीक है मगवान मुद्ध ने जब बोधी का लाव प्राप्त किया तब भी उन्हें खाने को संचे किया खाना एकटता किया था क्योंकि खाने के लिए बारबा जाना पड़ेगा तो साधना में विग्न पड़नी पड़ेगी तो खाना उन्होंने अपने पास ही रख लिया था साधना करते रहते थे और जब उनको लगा के अब भूग लग रही है और साधना का साथ नहीं दे रहा है क्योंकि बीमार सरीर होगा या भूगा सरीर होगा तो ध्यान साधना नहीं कर सकता तो वो कुछ खा लेते थे फिर वो बैड़ जाते थे तब उन्होंने बोदिलाब प्राप्त किया तो उन्होंने इस बात को सही माना कि अगर वो दो-तीन दिन की भिक्का एकटी करके सुखा के अगर वो मात्रा जानता है भोजन की मात्रा उसको जानकारी है यानि कि बहुत ज़्यादा नहीं खाता बहुत कम भी नहीं खाता तब उसके हिसाब से ये बिलकुल ठीक है क्योंकि वो गौतम की चरिया कर रहा है निबान के लिए प्राप्त है और वो एकांत में बास करता है और वो निबान की प्राप्त करके बिलकुल ऐसे उड़ रहा है जैसे आकास में पक्षी है जिनका पता नहीं ने जाता और जो उड़ते रहते हैं महनत करते रहते हैं धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्हें की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेण गच्छाम। बूतियं पी बुद्धं सरेण गच्छाम। बूतियं पी बुद्धं सर्मं गच्छाम। बूतियं पी धन्मं मर्सेण गच्छाम। बूतियं पी बुद्धं सर्मं गच्छाम। बूतियं पी संगं सर्मं गच्छाम। बुखियं पी सन्यम सर्णं कच्छानी ततियं पी बुद्धं सर्णं कच्छानी बुखियं पी बुद्धं सर्णं कच्छानी ततियं पी धम्मं सर्णं कच्छानी ततियं पी सन्यम सर्णं कच्छानी ततियं पी सन्यम सर्णं कच्छानी साधू, साधू, साधू कामेस सुमिचचरविर्मनी सिखापदन समाधियामी कामे सुमिच्छ चरविर्मनिसिक्खा पदन्समाधियामी